Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, एससी एसटी सर्टिफिकेट को लेकर काफी सारा कंफ्यूज चल रहा था, क्योंकि NTA ने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में एससी एसटी सर्टिफिकेट के लिए एक कट ऑफ डेट दे दी थी और ये सर्टिफिकेट एक ही बार बनता है। तो अभी इसके बारे में NTA ने क्लियर कर दिया है कि जो एससी एसटी का सर्टिफिकेट है उसकी कोई कट ऑफ डेट नहीं है। मतलब कि वो जो पुराना सर्टिफिकेट है वो भी मान्य है और जिन कैंडिडेट ने नया सर्टिफिकेट बनवा लिया वो भी मान्य है। अब जिन कैंडिडेट ने पहले ऑनलाइन फॉर्म फिल कर दिया है और उन्होंने डिक्लेरेशन फॉर्म अपलोड कर दिया है तो उनको भी कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है। उनका भी जब admission के टाइम में सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट होगी तो एससी एसटी का जो उनके पास में सर्टिफिकेट है, पुराना है या उन्होंने नया बनवाया है, वो सब मान्य होगा। इसलिए किसी भी स्टूडेंट को टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है कि मैंने तो एससी एसटी का सर्टिफिकेट अपलोड नहीं किया, मैंने तो डिक्लेरेशन अपलोड किया है, तो उन कैंडिडेट्स को भी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपने डिक्लेरेशन फॉर्म अपलोड कर दिया है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, admission के टाइम में आप अपना सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो एससी एसटी कैंडिडेट के लिए ये एक अच्छी खबर है कि उनको दोबारा से ये सर्टिफिकेट बनवाने की आवश्यकता नहीं है। तो ये जानकारी थी NTA के पब्लिक नोटिस के बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।